Hi everyone, welcome to Quant Study. जैसा कि आप जानते हैं, हम JKSSB account assistants में जनरल साइंस का फिज़िक्स पोर्शन कर रहे हैं। हमने लास्ट लेक्चर भी लाइट का किया था और इस बार भी हमारा लाइट का कॉन्टिन्यूटी लेक्चर है। अगर आपने पहले uh, वाला लेक्चर नहीं देखा है तो पहले जाके उसे देखें और उसके बाद नेक्स्ट ये वाला देखें, तभी आपको समझ आएगा। मैंने लास्ट लेक्चर में एमसीक्यू ऐड नहीं किए थे, तो इसका कारण ये था कि ये लाइट टॉपिक जो है ये काफ़ी लेंथी है, तो जब ये कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद मैं आपको इसके एमसीक्यूज़ प्रोवाइड करवा दूँगी। ओके, तो शुरू करते हैं हमारा आज का पोर्शन। हम इसमें क्या है, reflection from spherical mirrors. Spherical mirror से रिफ्लेक्शन कैसा होता है, लेकिन रिफ्लेक्शन पढ़ने से पहले हमें ये पता होना चाहिए स्फेरिकल मिरर्स कैसे होते हैं, स्फेरिकल मिरर्स क्या होते हैं। तो इसमें क्या है, spherical mirror is that mirror whose reflecting surface is a part of hollow sphere of a glass. इसका क्या मतलब हुआ, स्फेरिकल मिरर वो मिरर है जिसमें रिफ्लेक्टिंग सरफेस होलो, होलो स्फीयर का एक पार्ट है। अगर मैं आपको इसमें एग्जांपल बताऊं, ये एक पूरा, ये पूरा एक होलो स्फीयर है, ये पूरा एक स्फीयर है। तो इसका जो इतना सा पार्ट है ये क्या कर रहा है, लाइट को रिफ्लेक्ट कर रहा है। तो ये क्या होगा, स्फेरिकल मिरर होगा। होल स्फीयर का एक पार्ट जो है जो लाइट को रिफ्लेक्ट करता है उसे ही होलो स्फीयर कहा जाता है। इससे तो दो टाइप्स के होते हैं spherical mirror. First one is the concave mirror and second one is the convex mirror. Concave mirror कैसा होता है, ये इस शेप में जो होता है वो कनकेव मिरर है एंड जो इस शेप में होता है वो कन्वेक्स मिरर है। अब क्या होता है, जब मैं थी तो मुझे ये कनकेव और कन्वेक्स में बड़ी ज़्यादा ऐसे प्रॉब्लम आती थी कि कनकेव कौन सा है तो कन्वेक्स कौन सा है। तो इसको मैंने क्या किया था, सिर्फ ये याद रखा था कि कन्वेक्स जो है उसमें सिंगल सी आता है, सिंगल सी आता है तो मतलब ये इस तरह से होगा, ये कन्वेक्स है सिंगल सी में, ये कन्वेक्स इस तरह से होगा। तो कनकेव में डबल सी आता है तो मतलब एक पहले एक सीधा सी फिर एक उल्टा सी। ये अगर आप एक कन्वेक्स का याद रखोगे तो कनकेव का आपको पता चल जाएगा। कन्वेक्स में सिंगल सी है तो सी हम किस तरह से बनाते हैं, तो वही कन्वेक्स मिरर होगा। नेक्स्ट है, in a concave mirror reflection takes place in the bent in surface और कनकेव सरफेस। इसका क्या मतलब है, कनकेव, अ, कौन सा मिरर होता है ये, इसमें कहा है कि जो रिफ्लेक्शन है लाइट की वो कहाँ पे आती है, बेंट इन सरफेस में। ये बेंट है इस साइड, यहाँ पे ये रिफ्लेक्शन इस साइड पड़ेगी। और इसमें एग्जाम्पल क्या होता है, inner side of a spoon. आप देखते हो ना स्पून कैसा होता है, इस तरह से होता है स्पून, इस तरह से होता है ना, जो इनर फेस है स्पून का वो कनकेव मिरर शो करता है। The convex mirror reflection, convex mirror में जो रिफ्लेक्शन है लाइट की वो कहाँ से होती है? बल्जिंग आउट सरफेस से, मतलब इससे। अगर स्पून को अगर हम उल्टा कर दे तो ये बाहर की तरफ जो बल्ज है यहाँ पे रिफ्लेक्शन होती है, लाइट जो है वो इधर से पड़ेगी। तो ये क्या है? कन्वेक्स सरफेस। और इसमें एग्जांपल आ जाती है back side of a spoon. Exams में क्वेश्चन आते हैं कि जो स्पून की इनर साइड ऑफ स्पून है वो कनकेव मिरर शो करता है या कन्वेक्स मिरर। तो क्या है, inner side of spoon concave mirror show करता है एंड बैक साइड स्पून जो है वो कन्वेक्स मिरर शो करता है। आई होप आपको ये क्लियर हो गया हो। देन उसके बाद हमारा ये वही उसकी डायग्राम है कनकेव मिरर की एंड कन्वेक्स मिरर की। ये कनकेव मिरर और ये कन्वेक्स मिरर है। इसकी कुछ टर्म्स हैं, जैसे ये एक स्फेयर है, ये मैंने आपको बताया कि जो स्फेयर है इसके पार्ट को जहाँ से लाइट रिफ्लेक्ट होती है उसे क्या कहा जाता है, उसे ही स्फेरिकल मिरर कहा जाता है। एक कनकेव मिरर होता है एंड एक कन्वेक्स मिरर होता है। तो जो सेंटर पॉइंट है स्फेयर का, जो सेंटर पॉइंट होता है इसे हम सेंटर ऑफ कर्वेचर कहते हैं दोनों में, कनकेव मिरर में और कन्वेक्स मिरर में भी इसे सेंटर ऑफ कर्वेचर कहा जाता है। अभी सेंटर ऑफ कर्वेचर से जो लाइन पास होती है मिरर तक जाती है वो कौन सी होती है? प्रिंसिपल एक्सिस। कौन सी होती है वो? Principal axis. अभी ये जो प्रिंसिपल एक्सिस जिस पॉइंट पे कनकेव मिरर पे या कन्वेक्स मिरर पे मीट करेगी उसे हम क्या कहेंगे? Pole of the mirror. Pole of the mirror. इसमें भी इसे पोल कहेंगे और कन्वेक्स में भी इसे पोल कहेंगे। कनकेव मिरर में जो पोल है मिरर का वो सेंटर ऑफ कर्वेचर है वो फ्रंट में आता है मिरर के, लेकिन जो ये कन्वेक्स मिरर में इसमें बैक साइड में आता है मिरर के। देन इसके बाद क्या है, ये जो पूरा सरफेस है यहाँ से लाइट रिफ्लेक्ट की जाती है, इसे अपर्चर कहा जाता है मिरर का। क्या कहा जाता है? अपर्चर। और जो डिस्टेंस है सेंटर ऑफ कर्वेचर से लेके पोल तक का जो डिस्टेंस है इसे रेडियस ऑफ कर्वेचर कहा जाता है, रेडियस ऑफ कर्वेचर। अभी इसमें एक और चीज़ है, वो क्या है, जैसे ही लाइट इस मिरर पे पड़ेगी, यहाँ से लाइट आ रही है, कोई सोर्स है जो लाइट भेज रहा है, यहाँ से लाइट आ रही है तो यहाँ से रिफ्लेक्ट होके ये कहाँ पे जाएगी, इस साइड। तो अगर यहाँ से भी इसके प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल में लाइट आती है तो कहाँ पे जाएगी, यहाँ पे। जिस पॉइंट पे ये मीट करेगी लाइट रिफ्लेक्ट होके, हम उसे क्या बोलते हैं, फोकस, प्रिंसिपल फोकस कहते हैं। और कनकेव मिरर में कैसे होता है, यहाँ से लाइट जाएगी और इस साइड रिफ्लेक्ट होगी और ऐसे लगता है कि कहाँ से डाइवर्जेंट होके रिफ्लेक्ट हो रही है, ये कुछ सेंटर ऑफ कर्वेचर से नहीं होती, ये कैसी होती है, ऐसे करके यहाँ से रिफ्लेक्ट हो रही है और कहाँ पे मीट करेगी, यहाँ पे। जहाँ पे ये लाइट्स मीट करती हैं उसे क्या कहा जाता है, उसे भी प्रिंसिपल फोकस कहा जाता है मिरर का। और जो डिफरेंस होता है प्रिंसिपल फोकस और पोल के बीच में, हम उसे क्या कहते हैं, फोकल लेंथ, जिसे स्मॉल एफ से डिनोट किया जाता है। तो इसमें क्या है, मेन जो फोकल लेंथ होती है वो मतलब जो रेडियस ऑफ कर्वेचर है वो किसके इक्वल आ जाती है, टू टाइम्स फोकल लेंथ के। मतलब फोकल जो फोकस पॉइंट बनता है वो सेंटर ऑफ कर्वेचर पोल के मिड पॉइंट में बनता है, इसलिए हम R is equal to two F लिखते हैं। Radius of curvature is equal to two times focal length. I hope आपको ये समझ आ गया होगा। इसे हम आगे भी डिस्कस करने वाले हैं पॉइंट टू पॉइंट। फर्स्ट क्या है, सेंटर ऑफ कर्वेचर। मैं आपको समझा चुकी हूँ सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या था। ये सेंटर पॉइंट है hollow sphere of a mirror. Concave mirror में सेंटर ऑफ कर्वेचर फ्रंट में बनता है, जबकि कन्वेक्स मिरर में ये बिहाइंड द मिरर बनता है, बिहाइंड द मिरर। ये आपको याद रखना है, सेंटर ऑफ कर्वेचर फ्रंट में बनता है और कन्वेक्स में बिहाइंड द मिरर। पोल क्या होता है, सेंटर पॉइंट है स्फेरिकल मिरर, यहाँ से प्रिंसिपल एक्सिस पास होती है, मीट करती है कहाँ, उसके अपर्चर के ऊपर मीट करती है, उसे पोल कहेंगे। प्रिंसिपल एक्सिस क्या है, straight line passing through centre of curvature and pole. उन दोनों में से जो लाइन पास करती है उसे प्रिंसिपल एक्सिस कहा जाता है। Aperture portion of the mirror, यहाँ से रिफ्लेक्शन होती है वो अपर्चर है। रेडियस ऑफ का डिस्टेंस है कर्वेचर और सेंटर ऑफ कर्वेचर एंड पोल, इसको रेडियस ऑफ कर्वेचर जिसे कैपिटल आर से डिनोट किया जाता है। The principal focus of a concave mirror point on the principal axis to which all the right light rays which are parallel हैं प्रिंसिपल एक्सिस के, वो कन्वर्ज करती है। कन्वर्ज का मतलब एक पॉइंट पे आके मिलेंगी इस तरह से। तो ये क्या होगा, ये होता है कन्वर्ज। तो यहाँ पे कन्वर्ज करेंगी वो प्रिंसिपल फोकस है कनकेव मिरर का, और पॉइंट है प्रिंसिपल एक्सिस का, यहाँ पे बीम ऑफ लाइट पे डाइवर्ज, ऐसे लगता है डाइवर्ज करिए। डाइवर्ज का मतलब ये मैंने आपको बताया था, इस तरह से जो रेज आएंगी वो इस तरह से रिफ्लेक्ट कर जाएंगी, मतलब ऐसे लगेगा कि वो प्रिंसिपल एक्सिस के यहाँ पे डाइवर्ज होके रिफ्लेक्ट हो रही है। यहाँ पे ये जो इस तरह से जाएंगी तो इसे हम क्या बोलेंगे, डाइवर्ज। फोकल लेंथ होती है distance between pole and principal focus, और ये है R is equal to two F के। इस पर से बहुत सारे न्यूमेरिकल्स भी आते हैं कि अगर रेडियस ऑफ कर्वेचर इतना तो फोकल लेंथ कितनी होगी, और अगर फोकल लेंथ इतनी है तो रेडियस ऑफ कर्वेचर कितना होगा। ये आपको याद रखना है, R is equal to two F. जो रेडियस ऑफ कर्वेचर वो टू टाइम्स होता है फोकल लेंथ के।
देन उसके बाद रूल्स हैं कुछ कनकेव मिरर। अब आज हम कनकेव मिरर के रूल्स पढ़ने वाले हैं कि, कि उसमें इमेज कैसी बनी बनती है, मतलब कहाँ से कौन सी रे पास होके कैसे डाइवर्ज होती है, कैसे कन्वर्ज होती है, ये हम इसमें पढ़ने वाले हैं। फर्स्ट रूल क्या है, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल में जब भी ray of light principal axis के पैरेलल में जाती है और वो जाके रिफ्लेक्ट करती है, वो हमेशा कहाँ से पास होती है, फोकस से पास होगी। ये रे कहाँ से पास होगी, जितनी भी प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल में रे जाएंगी वो हमेशा फोकस रिफ्लेक्ट होके फोकस से पास होगी। अगर यहाँ से भी इसके पैरेलल में रे है तभी वो फोकस से पास होगी, जितनी भी रेज जाएंगी वो फोकस से ही पास होंगी। ये इसका फर्स्ट रूल है। देन सेकेंड रूल क्या है, जब भी रे जो है लाइट की वो सेंटर ऑफ कर्वेचर से जाती है, पास होती है, वो उसी वे में वापस रिफ्लेक्ट हो जाती है। ये सेंटर ऑफ कर्वेचर है, अगर रे यहाँ यहाँ से जा रही है, ये कनकेव मिरर में इस साइड से सेंटर ऑफ कर्वेचर से रे पास हो रही है, तो अगर इस साइड जा रही है तो रिफ्लेक्ट होके वापस इसी वे में टर्न होगी। ये इसका सेकंड रूल है कनकेव मिरर का। देन थर्ड रूल है when a ray of light passes through the focus, जब भी रे ऑफ लाइट फोकस से पास होती है it becomes parallel to the principal axis. ये फोकस से कोई भी रे ऑफ लाइट पास होगी तो उसके बाद क्या होगा, ये प्रिंसिपल, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल में रिफ्लेक्ट होगी। ये इसका थर्ड रूल था। देन फोर्थ रूल है रे ऑफ लाइट जो इंसिडेंट होती है एट द पोल वो reflected back making the same angle. मतलब अगर ये पोल पे जाके, रिफ्लेक्ट, पोल पे जाके पास हो रही है, पोल पर पड़ रही है, देन रिफ्लेक्ट होके वापस सेम एंगल से ये रिफ्लेक्ट होगी और इसमें angle of incidence angle of reflection के इक्वल होगा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पोल से जब ये पास होती है, ray of light which is incident to the pole reflected back making the same angle with the principal axis. मतलब जब भी पोल पर ये लाइट पड़ती है उसके बाद ये सेम एंगल से ही रिफ्लेक्ट होती है। इसमें angle of incidence angle of reflection के इक्वल है। आई होप आपको ये रूल समझ आ गए होंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट रूल है। सिर्फ इन्हीं फोर रूल्स का यूज़ करके इमेज को फॉर्म किया जाता है कनकेव मिरर में। अगर हम इसमें फर्स्ट देखें इमेज फॉर्मेशन में, अगर हमारा ऑब्जेक्ट प्रिंसिपल फोकस और पोल के बीच में होगा, ये ऑब्जेक्ट है इन दोनों के बीच में होगा तो इमेज कहाँ पे बनेगी। तो इमेज कैसे बनेगी, इसमें हम रूल्स का यूज़ करके इमेज बनाएंगे। तो उसमें क्या है, एक तो ये देखो यहाँ से ये, ये लाइट रिफ्लेक्ट हो रही है, कहाँ से रिफ्लेक्ट हो रही है, एक तो ये पैरेलल जा रही है प्रिंसिपल एक्सिस के और मीट कर रही है वापस फोकस पे। ये एक रूल था हमने देखा था। देन उसके बाद दूसरा रूल क्या, इसमें एक और रूल लगा हुआ है कि सेंटर ऑफ कर्वेचर से ये लाइट पास हो रही है और जाके कहाँ पे मिल रही है, सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास हो रही है, ये भी हमने देखा सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होती है, रिफ्लेक्ट भी वापस इसी से होती है। अगर हम इसको आगे एक्सटेंड करें इन रेज को ये, तो हमारी इमेज यहाँ पे ये दोनों मीट करेंगी, वहाँ पे हमारी इमेज बनेगी। आई होप आपको समझ आ रहा होगा जो मैं आपको बताने की कोशिश कर रही हूँ। ये देखो यहाँ से ये रिफ्लेक्ट हुई हैं, लेकिन अगर हम इनको आगे एक्सटेंड करें, यहाँ पे दोनों मीट करेंगी, वहाँ पे क्या बनेगी, इमेज बनेगी। इमेज कैसी बनी है इसकी, मिरर के बिहाइंड बनेगी, वर्चुअल एंड इरेक्ट मतलब स्ट्रेट बनेगी, सीधी बनेगी, लार्जर देन द ऑब्जेक्ट। अगर ऑब्जेक्ट इतना सा है तो इमेज उससे बड़ी बनेगी। तो क्या मतलब हुआ इसका कि अगर हम प्रिंसिपल फोकस और पोल के बीच में ऑब्जेक्ट रखें तो हमारी इमेज कैसी बनेगी, लार्ज बनेगी ऑब्जेक्ट से और मिरर के बिहाइंड बनेगी, वर्चुअल एंड इरेक्ट बनेगी। देन हमारा नेक्स्ट क्या था, पहले हमने प्रिंसिपल फोकस, पहले हमने किसके बीच में रखा था, फोकस और पोल के बीच में रखा था। अभी क्या होगा, अगर हम इसमें ये जो हमारी ऑब्जेक्ट है, अगर हम इसमें ये फोकस पे रखेंगे ऑब्जेक्ट को तो हमारी इमेज कहाँ पे बनेगी, एट इन्फिनिटी में बनेगी, रियल एंड इन्वर्टेड इमेज होगी। कैसे, यहाँ से जब ये रिफ्लेक्ट होगी तो अगर हम इसको आगे प्रोड्यूस करें इस तरह से, तो ये हमारी इनलार्ज्ड इमेज, काफ़ी एनलार्ज्ड इमेज होगी, बहुत बड़ी होगी। और कैसी होगी, इन्फिनिटी पे बनेगी, मतलब काफ़ी दूर बनेगी। एट फोकस पे रखेंगे तो इन्फिनिटी पे बनेगी, ये आगे इसकी इमेज इस तरह से बनेगी और काफ़ी इनलार्ज्ड इमेज होगी इसकी। और मतलब इसमें क्या था, यहाँ पे, वहाँ पे क्या था, इन इमेज जो है वो कहाँ पे बननी थी, वो बननी थी बिहाइंड द मिरर, जब हम फोकस पे और प्रिंसिपल फोकस पे रखते हैं। बट यहाँ पे क्या है कि जो हमारी इमेज है वो इन्फिनिटी पे बन रही है, काफ़ी दूर बन रही है और कैसी है, इन्वर्टेड है। इन्वर्टेड मतलब अगर ऑब्जेक्ट इस साइड है तो इमेज कैसी बनेगी, इससे उल्टी बनेगी। सॉरी मैंने आपको पहले लास्ट वाले का ही बता दिया था, बट इसका क्या है, ये इमेज इन्फिनिटी पे काफ़ी दूर बनेगी और कैसी है, इन्वर्टेड बनेगी और काफ़ी बड़ी बनेगी। आई होप आपको समझ आ रहा होगा। देन इसके बाद है हमारा ऑब्जेक्ट अगर फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में, इसमें हमने किस तरह से इसकी प्लेसमेंट की है ऑब्जेक्ट्स की, इस तरह से। पहले फोकस, फोकस और प्रिंसिपल फोकस के बीच में था, फिर फोकस में के ऊपर था, फिर फोकस एंड कर्वेचर के बीच में है।
Between focus and centre of curvature इसके बीच में होगा इमेज कैसी होगी, रियल एंड इन्वर्टेड होगी, इन्वर्टेड मतलब उल्टी होगी और लार्जर होगी ऑब्जेक्ट से। कि इस तरह से जब यहाँ पे जाके मीट करेगी तो वहाँ पे इमेज बन जाएगी इसकी। यहाँ पे ये दोनों लाइंस मीट करती है ना, वहाँ पे जाके इमेज फॉर्म होती है। जो हमारा फर्स्ट वाला था उसमें क्या था, इस साइड इस साइड ये लाइंस मीट नहीं कर रही थी। कौन सी साइड मीट कर रही थी, बिहाइंड द मिरर मीट कर रही थी, इसलिए इमेज वहाँ पे बनी थी। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, ये लाइंस जो हैं इस साइड मीट कर जाती हैं, इसलिए इमेज यहाँ पे बनती है जो कि रियल एंड इन्वर्टेड होती हैं। देन नेक्स्ट क्या है, जब भी हमारा ऑब्जेक्ट जो है अगर हम सेंटर ऑफ कर्वेचर के ऊपर रखें तो हमारी इमेज भी सेंटर ऑफ कर्वेचर के ऊपर ही फॉर्म होगी। इसमें पैरेलल जा रही है और फोकस से रिफ्लेक्ट हो रही है और एक फोकस पर ये जाके पैरेलली रिफ्लेक्ट हो रही है, तो इमेज भी कैसे बनेगी, यहाँ पे सेंटर ऑफ कर्वेचर के ऊपर जो इमेज बनेगी वो रियल एंड इन्वर्टेड होगी और सेम साइज़ की होगी जैसे ऑब्जेक्ट की है। देन उसके बाद आता है अगर हमारी ऑब्जेक्ट जो है वो सी के बियॉन्ड हो, मतलब सी से पीछे हो, तो हमारी इमेज एफ एंड सी के बीच में बनेगी, मतलब फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में बनेगी, रियल एंड इन्वर्टेड होगी, स्मॉलर होगी ऑब्जेक्ट से। ये इस तरह से रिफ्लेक्ट होकर फोकस से जा रहा है, सेंटर ऑफ कर्वेचर से यहाँ पर जा रहा है, दोनों मीट कर रही हैं यहाँ पे, वहाँ पे हमारी इमेज बन गई है। देन उसके बाद है जो अगर ऑब्जेक्ट जो है वो इन्फिनिटी पे है, मतलब काफ़ी दूर है, तो हमारी इमेज फोकस पे बनती है। ये इन्फिनिटी से आ रहा है, कोई भी दो रेज आ रही हैं तो ये रिफ्लेक्ट होके एक तो यहाँ से रिफ्लेक्ट होके फोकस कहाँ पे जाएगी, ये इस साइड से रिफ्लेक्ट होंगी, एक पोल पर से जाके रिफ्लेक्ट होंगी, जहाँ पे ये दोनों मीट करेंगी वहाँ पे इस पे क्या बन रही है, हमारी इमेज बन रही है जो कि रियल इन्वर्टेड होगी और बहुत छोटी होगी ऑब्जेक्ट से। ये इमेज थी, ये आपको याद रखनी है। बाकी सभी में रियल एंड इन्वर्टेड बनती है इमेज, लेकिन सिर्फ एक ही पॉइंट है यहाँ पे वर्चुअल इरेक्ट बनती है। वो कब बनती है, जब भी हम ऑब्जेक्ट को प्रिंसिपल फोकस एंड पोल के बीच में रखते हैं। आप एक बात याद रखें, हम इमेज की जो डिस्टेंस है वो इस तरह से इंक्रीज़ करते हैं, मतलब पहले सॉरी ऑब्जेक्ट का पहले हम प्रिंसिपल फोकस और पोल के बीच में रखते हैं, देन फोकस के ऊपर, then focus and curvature, then beyond curvature and then infinity पे। लेकिन जो इमेज होगी वो कैसे बनेगी, देन फर्स्ट वाले में हमारी बनती है beyond the mirror, then second वाले में इन्फिनिटी, फिर बियॉन्ड कर्वेचर, फिर कर्वेचर के ऊपर, फिर कर्वेचर एंड फोकस के ऊपर, देन फोकस के ऊपर। अगर ऑब्जेक्ट जो है वो हम इस साइड पे अपनी डिस्टेंस बढ़ा रहे हैं तो इमेज जो है वो इस साइड पे हो रही है। ओके, और इसका डिस्टेंस जो इमेज की साइज़ है वो जैसे जैसे हम इस साइड लेते जाएंगे वैसे वैसे डिक्रीज़ होता जाएगा। आई होप ये थोड़ी सी ट्रिक आपको समझ आ गई होगी।
देन हम आज इसके बाद इसके यूजेस पढ़ेंगे। कनकेव मिरर यूज़ कहाँ पे होता है? कनकेव मिरर शेविंग में यूज़ होता है, शेविंग मिरर टॉर्चेस में, हेडलाइट्स में, ताकि वो क्या कर सके, जो लाइट की बीम आ रही है उसको फोकस कर सके एक जगह पे। डेंटिस्ट इसको यूज़ करते हैं टीथ की इनलार्ज इमेज, मतलब ज़्यादा बड़ी इमेज देखने के लिए यूज़ करते हैं। सोलर अप्लाइंसेस में ये मिरर यूज़ होता है ताकि जैसे भी सनराइज सनरेज आए तो यहाँ पे अगर कनकेव मिरर है तो कनकेव मिरर क्या करे आ, करेगा, ये कनकेव मिरर है, कनकेव मिरर में यहाँ पे लाइट आके तो एक ही जगह वो फोकस करे। ओके, देन एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप्स में यूज़ होते हैं, माइक्रोस्कोप्स में यूज़ होते हैं। ओके, तो आज का हमारा ये टॉपिक था कनकेव मिरर का। आई होप आपको ये समझ आ गया होगा। अगर कोई भी क्वेरी इसके रिलेटेड है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर करें। Okay, thank you so much.